hello friends, कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बनाएँगे fabric mask जो कि पहनने के बाद कितना सुंदर लग रहा है और इसमें घुटन भी महसूस नहीं होती। इसके लिए हमने इलास्टिक के दो टुकड़े लिए हैं, कपड़ा है, इंची टेप है और चौक है। अब हम कपड़े को साढ़े सात इंच की लंबाई तक निशान लगाएँगे और दूसरी तरफ नौ इंच पर निशान लगाएँगे। देखिए, और कपड़ा हमने डबल लिया है फोल्ड करके, तो एक तरफ साढ़े सात इंच और दूसरी तरफ नौ इंच। नौ इंच का टुकड़ा अब हम इसे चार फोल्ड कर लेंगे। अब हम हर कॉर्नर की तरफ दो इंच लेकर, देखिए दो इंच से निशान लगाकर दोनों साइड, और इसको ट्रायंगल में एक लाइन डाल देंगे सीधी, इस तरीके से। ऐसे ही हमें दूसरी साइड भी करना है। दो इंच का उधर लेफ्ट और दो इंच का राइट, दोनों तरफ लेकर इस निशान को ट्रायंगल शेप में मिला देना है सीधा। ये देखिए दोनों साइड हमने निशान लगा लिए हैं। जो हमारे कपड़े की खुली हुई साइड थी वहां से हमने निशान लगाए हैं और इसको काट देंगे। ये देखिए, अब हम जो हमारा ये ऊपर की साइड आएगा वहां से हम आधा इंच की गहराई करके एक सी का निशान लगाएंगे, जो कि हमारी नोज फिटिंग का निशान है। अब हम इसको सीजर से कट कर देते हैं। ये हमारे मास्क का नोज वाला हिस्सा है जो ऊपर की तरफ आएगा। हमने अपने इस टुकड़े की कटिंग कर ली है। देखिए अब हम इसकी सिलाई करते हैं। हम इसको डबल में पकड़ेंगे और इसको चारों तरफ से हाफ इंच का मार्जिन लेकर सील देंगे। एक साइड हमें खुली रखनी है। ये कॉर्नर पर आराम से कीजिए फ्रेंड, क्योंकि हमें इसे कॉर्नर बनाने हैं, तो कॉर्नर पे रोक के फिर machine को उठाकर दूसरी तरफ घुमाइए। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ सेम इसी तरीके से आप भी कीजिए।
हमने अपने कॉर्नर बनाते हुए इस पर पूरे कपड़े पर सिलाई लगा ली है और एक साइड से हमने इसका मुंह ओपन रखा है। अब देखिए हमारी सिलाई लग चुकी है चारों तरफ। बस हमने इसको एक साइड खुली रखनी है, आप किसी भी साइड से रख सकते हैं। अब हम इसको एक पेचकस की हेल्प से सीधा कर लेते हैं। देखिए कितनी आसानी से सीधा हो गया है। अब हम इसके कॉर्नर वगैरह आसानी से निकाल लेंगे। इसके लिए आप एक पिन या सुई की हेल्प ले सकते हैं। ये देखिए कॉर्नर को इस तरीके से निकाल लेंगे हम और फिर हम इस पर प्रेस कर लेते हैं। प्रेस करने से हमारे कॉर्नर और भी अच्छे से फिक्स हो जाएंगे। देखिए अब इसका जो ये मुंह खुला हुआ था, जो हमने छोड़ा था इसको उल्टा करने के लिए, उसको बंद करके वहां पर भी हम प्रेस लगा लेते हैं। देखिए मैंने उसको हाफ इंच का अंदर की तरफ बंद कर दिया है और अब हम ये जो हमारा खुला हुआ मुंह था यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। अब हमें इसके पूरा, पूरा इसको बंद करके चारों तरफ से देखिए बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगानी है। यहाँ पर मैंने पक्का कर दिया इसको एंड पे आकर। अब हम इसको निकाल लेते हैं machine से। एक्स्ट्रा धागे काट दीजिए। अब ये देखिए अब इसका कोई भी मुंह खुला हुआ नहीं है, ये चारों तरफ से बिल्कुल पैक हो चुका है। अब हम इसको प्रेस की हेल्प से, ये देखिए जो हमने ट्रायंगल काटे थे, जो हमने ट्रायंगल काटे थे ना, वही उसी साइड से हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके प्रेस कर देंगे। ये देखिए नीचे से भी जो हमारे ट्रायंगल का हिस्सा है ना, इतना ही हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है, जो हमारे ट्रायंगल का हिस्सा था। उसके बाद ये आपको एक स्ट्रेट पट्टी जैसे दिखेगा। ये देखिए बीच में बिल्कुल स्ट्रेट पट्टी हो गई है। अब हम ये जो हमारे साइड हैं इन पर सिलाई निशान, सिलाई चला देते हैं। सेम पहले जैसे किनारे पर ही सिलाई लगाएंगे। ये मैंने दोनों तरफ से लगा ली है और ये एक्स्ट्रा धागे कट कर देते हैं। देखिए दोनों तरफ से निशान पर हमने सिलाई लगा ली है। इससे फिनिशिंग अच्छी आती है।
अब यहाँ पर थोड़ा सा फ्रेंड्स समझने वाली बात है कि हमने जो ये अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगाई थी, इसको वापस इसका हाफ करके ऊपर की तरफ हम इसको सिलाई लगाने, लेकिन हमें ये ट्रायंगल नहीं बनाना। देखिए ट्रायंगल बन रहा है, हमें इसे स्ट्रेट बनाना है। ये जब आप ऊपर की तरफ फोल्ड करते हैं तो ट्रायंगल में बनता है, लेकिन हमें इसे स्ट्रेट पकड़कर फिर इस पर हमें सिलाई लगानी है, नीचे और ऊपर दोनों तरफ से स्ट्रेट पकड़ेंगे हम इसे। ये देखिए बिल्कुल स्ट्रेट सिलाई आई है हमारी। अगर हम इसको वैसा ही रहने देते तो ये ट्रायंगल में चली जाती। सेम यही प्रोसेस हम दूसरी तरफ, देखिए मैं सीधा पकड़ रही हूँ तो ट्रायंगल जा रहा है, लेकिन हमें ट्रायंगल नहीं, इसको उठाकर स्ट्रेट करनी है। देखिए बिल्कुल सीधी, हाँ दोनों तरफ से हम इसी तरीके से ये सिलाई लगा लेते हैं। देखिए सीधी सिलाई आई है ना बिल्कुल, और इसी सिलाई की वजह से इसकी ये नोज फिटिंग और ये नीचे से चिन फिटिंग आएगी। ये देखिए बिल्कुल। अब हम इसमें लास्टिक अटैच कर लेते हैं। लास्टिक के दो टुकड़े लिए हैं मैंने और हर टुकड़ा सात सेंटीमीटर का लिया है। ये देखिए सात सेंटीमीटर का है, सेवन इंच। अब हम इलास्टिक लेंगे और ये देखिए जो हमने ये सिलाई लगाई थी यहाँ पर खुला हुआ हिस्सा है इसका साइड में, इसके अंदर इसको दबाएंगे और थोड़ा सा फिट करके स्ट्रेट सिलाई लगा देंगे। पक्का करके लगाएंगे थोड़ा रिवर्स लेकर machine को। और अब उसको इलास्टिक को फोल्ड करके नीचे की तरफ, जैसे सेम ऊपर दबाई थी वैसे ही सेम नीचे की तरफ इस ट्रायंगल के अंदर दबा देंगे और ऊपर से सिलाई से पक्का कर देंगे। देखिए यहाँ पर डबल सिलाई हो जाएगी। ये देखिए सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी इलास्टिक को ज्वाइंट कर लेते हैं, जैसे एक तरफ लगाई है। देखिए इसी तरीके से दूसरी तरफ भी लगा देते हैं और ये हमारा मास्क बनकर तैयार हो गया है। ये बहुत ही कंफर्टेबल मास्क होता है। इसको पहनने के बाद आपको पसीने वगैरह की प्रॉब्लम भी नहीं होती है फेस के ऊपर, और ये देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। देखिए हमारा मास्क बनकर तैयार हो गया। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.